निर्गुणस्य हथम रूपम दुःशीलस्य हथम कुलम असिद्धस्य हता विद्या अभोगेन हथम धनम। गुणहीन व्यक्ति का रूप सौंदर्य नष्ट हो जाता है। शीलहीन का कुल निंदित होता है, मूर्ख व्यक्ति की विद्या बेकार है और भोग के बिना धन व्यर्थ है। गुणहीन व्यक्ति की सुंदरता व्यर्थ होती है। शील रहित का कुल निंदित होता है। अलौकिक शक्तियों से रहित, मोक्ष की ओर न ले जाने वाली और बुद्धि से रहित विद्या व्यर्थ होती है तथा भोग के बिना धन व्यर्थ होता है। गुणहीन चाहे कितना ही सुंदर हो, उसकी सुंदरता व्यर्थ है। उसका जीवन गंधहीन पुष्प की भांति है। शीलहीन व्यक्ति अपने कुल का शत्रु होता है। मूर्खता विद्या की शत्रु है और दान आदि न करने से धन नष्ट हो जाता है। शुचिर्भूमिगतम तोयम शुद्धा नारी पतिव्रता। शुचिः क्षेम करो राजा संतोषी ब्राह्मण शुचिः। धरती के गर्भ से निकलने वाला जल स्वच्छ होता है। पतिव्रता नारी पवित्र होती है। कल्याण करने वाला राजा पवित्र माना जाता है और संतुष्ट रहने वाला ब्राह्मण पवित्र होता है। धरती के गर्भ से निकलने वाला जल सबसे अधिक शुद्ध होता है। खुला जल अशुद्ध माना गया है क्योंकि उसमें अन्य दूषित पदार्थों के मिलने का भय रहता है। इसी प्रकार पतिव्रता नारी शुद्ध मानी गई है। राजा वही भला जो प्रजा का कल्याण करे और ब्राह्मण संतोषी ही भला। असंतुष्टा द्विजा नष्टा संतुष्टाश्च महीभृतः। सलज्जा गणिका नष्टा निर्लज्जाश्च कुलांगनाः। संतोष रहित ब्राह्मण, संतोषी राजा, लज्जाशील वेश्याएँ और लज्जाहीन कुलीन स्त्रियाँ शीघ्र ही नष्ट हो जाती हैं। असंतोषी ब्राह्मण शीघ्र नष्ट हो जाता है, जिसमें संतोष का अभाव है, वस्तुतः वह लोभी है। लोभी ब्राह्मण शीघ्र नष्ट होता है। अतः ब्राह्मण को संतोषी होना चाहिए, किंतु राजा को कभी संतोषी नहीं होना चाहिए। जो राजा संतोष करके बैठ जाता है और अपनी सीमाओं का विस्तार नहीं करता, वह शीघ्र ही नष्ट हो जाता है। वे वेश्याएँ जो लज्जा करती हैं और अपने ग्राहक से खुला व्यवहार नहीं करती, वे वेश्याएँ शीघ्र नष्ट हो जाती हैं क्योंकि ग्राहक उनके पास जाना बंद कर देते हैं, जिससे उनका धंधा चौपट हो जाता है। कुलीन स्त्रियाँ लज्जा का पार करके नष्ट हो जाती हैं। किं कुलेन विशालेन विद्याहीनेन देहिनाम। दुष्टकुलीनोपि विद्वांश्च देवैरपि सुपूज्यते। विद्या से रहित विशाल कुल से जनसाधारण को क्या लाभ है?
जबकि नीच कुल में पैदा होने वाला बुद्धिमान विद्वानों द्वारा भी पूजित होता है, अर्थात सत्कार पाता है। कितना भी बड़ा और नामी कुल क्यों न हो, यदि वह विद्या से रहित है तो व्यर्थ है। उस कुल से लोगों को कोई लाभ नहीं मिल सकता। इससे तो कहीं बेहतर छोटे कुल में जन्मा विद्यावान व्यक्ति है, जो विद्वानों द्वारा भी पूजित होता है। विद्वान प्रशस्यते लोके, विद्वान गच्छति गौरवम। विद्यया लभते सर्वं विद्या सर्वत्र पूज्यते। जगत में विद्वान ही प्रशंसा के योग्य होता है। विद्वान ही आदर सम्मान पाता है। उसे ही यश और प्रशंसा मिलती है। विद्या से सब कुछ प्राप्त होता है। विद्या ही सब स्थानों पर पूजी जाती है। जगत में विद्वान ही प्रशंसा के योग्य होता है। विद्वान ही आदर सम्मान पाता है। उसे ही यश और प्रशंसा मिलती है। विद्या से धन धान्य, मान प्रतिष्ठा आदि सब कुछ प्राप्त हो जाता है। विद्या का हर कहीं सम्मान होता है। विद्या अमूल्य धन है। विद्या के बिना मनुष्य पशु तुल्य है। विद्या के बल पर ही छोटे कुल में पैदा हुआ व्यक्ति भी राजा के यहाँ सम्मान प्राप्त करता है। विद्याहीन व्यक्ति अच्छे कुल में जन्म लेकर भी अपना सम्मान खो देता है। विद्या ही व्यक्ति का वास्तविक आभूषण है। मांस भक्ष्य सुरापानैर्मुखैश्चाक्षर वर्जितै पशुभिः पुरुषाकारैर्भारा क्रांता च मेदिनी। मांस भक्षण करने वाले, मद्यपान करने वाले, निरक्षर, रंग रूप और आकार में पुरुष समान होते हुए भी पशुओं से भिन्न नहीं होते। इनके भार से ही पृथ्वी दबी हुई है। आचार्य chanakya कहते हैं कि भक्ष्य अभक्ष्य का विचार न करके मांस भक्षण करने वाले, मद्यपान करने वाले, अनपढ़, जिनके लिए काला अक्षर भैंस बराबर है, ऐसे व्यक्ति रंग रूप और आकार में भले ही मनुष्य दिखाई दें, किंतु होते हुए पशु के समान हैं, क्योंकि पशुओं की भांति सोना जागना, खाना पीना और मैथुन करना यही मात्र उनके कार्य हैं। उनके कार्य विवेकहीन होते हैं, पशु भी विवेकहीन होते हैं। मानव का गुण है विवेकशील होना। जिनमें विवेक नहीं है वे पशुओं से भिन्न कहाँ हैं? अन्नहीनो दहेद राष्ट्रम मंत्रहीनश्च रत्विजः यजमानम दानहीनो नास्ति यज्ञसमो रिपु। अन्न से रहित यज्ञ राष्ट्र को जला देता है, मंत्रहीन यज्ञ पुरोहितों को भस्म कर देता है और दानहीन यज्ञ यजमान को नष्ट कर देता है। अतः जगत में त्रुटिपूर्ण यज्ञ की भांति और कोई शत्रु नहीं है। शास्त्रों में यज्ञ को बड़ा ही महत्वपूर्ण एवं कल्याणकारी माना गया है, किंतु यदि यज्ञ विधान से न किया जाए और उसमें त्रुटियाँ रह जाएँ तो वही यज्ञ राष्ट्र, पुरोहित एवं यजमानों को नष्ट कर देता है।
सवाल है कि त्रुटिपूर्ण यज्ञ किसे कहा गया है? अन्न से रहित यज्ञ त्रुटिपूर्ण है। ऐसा यज्ञ राष्ट्र का नाश कर देता है। मंत्रहीन यज्ञ पुरोहित को नष्ट कर देता है। दानहीन यज्ञ यजमान को नष्ट कर देता है। मुक्तिमिच्छसि चेत्तात विषयान विषवत्यज क्षमा अर्जवम दया शौचम सत्यम पीयूषवद्भज। हे बंधु, यदि तू मुक्ति की प्राप्ति चाहता है तो विषयों को विष के समान जानकर त्याग दे और क्षमा, दया, धैर्य, तितिक्षा, पवित्रता और सत्य का अमृत के समान सेवन कर। हे भाई, यदि तुम्हें मुक्ति की अभिलाषा है तो विषयों को विष के समान जानकर त्याग दो और क्षमा, सहिष्णुता, धैर्य, तितिक्षा, आर्जव, सरलता, विनम्रता, ईमानदारी, निष्कपटता, उदारता, दया, पवित्रता और सत्य का अमृत के समान सेवन करो। तात्पर्य यह है कि व्यक्ति को विषयों के प्रति आसक्ति न रखकर क्षमा, त्याग, सहिष्णुता, दयालुता, पवित्रता, सहनशीलता, शुद्धि एवं सत्य को अपनाना चाहिए। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारा मनोबल बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कुछ संदेश आप हमें देना चाहते हैं तो वीडियो पर कमेंट कीजिए। धन्यवाद।